Hello everyone, good morning. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं कि आज सुबह सुबह आपके जो पार्टनर हैं क्या सोच रहे थे, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही है। और गाइज आप सबके लिए मैंने आप सबके कहने के ऊपर रिक्वेस्ट कर रहे थे कितने सारे लोग कि डेली एंजल गाइडेंस दिया करिए, दिया करिए, ठीक है। मैंने फिर से स्टार्ट किया हुआ है। सुबह आठ बजे डेली आपको वो वीडियो मिल जाया करेगी, ठीक है। तो सुबह आठ बजे आप अलार्म लगा लो या नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लो। अगर अभी तक नहीं किया है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जो है ऑन करो, ताकि रोज़ सुबह आपको वो गाइडेंस मिला करे। उसमें बहुत ही अच्छे तरीके से आप खुद देखोगे ना तो आपको खुद समझ में आएगा कि हाँ आ, क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, या किस तरीके की गाइडेंस दी जा रही है, ठीक है। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो गाइडेंस के लिए आप सुबह आठ बजे वो वीडियो देखा करिए, ठीक है। इंडिया टाइमिंग के अनुसार से सुबह आठ बजे। आप किस कंट्री में रहते हैं उस कंट्री के अनुसार क्या टाइमिंग होती है वहाँ, वो आपको देखना होगा, ठीक है। तो आज की रीडिंग को करते हैं स्टार्ट। देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं आज सुबह सुबह आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे थे। स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि जो लोग मुझसे पर्सनल tarot card reading, कुंडली रीडिंग या फिर कोई रेमेडी एंड रिचुअल्स करवाना चाहते हैं, एकदम करवा सकते हैं आप लोग, ठीक है। और जो लोग भी मुझसे जुड़ना चाहते हैं, जैसे कि रेमेडी एंड रिचुअल्स करवा करके, आ, जो लोग भी अपनी लव लाइफ या फिर अपना अपनी शादी से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है, है ना, डिवोर्स वगैरह भी हो जाते हैं कुछ लोगों के, है ना, तो उससे रिलेटेड भी प्रॉब्लम है तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। सारी चीज़ें आपको करके दी जाएंगी, आप टेंशन नहीं लो, ठीक है। आपकी कुछ डिटेल्स हम लेंगे जो कि बहुत ही प्राइवेट रहेगी, ठीक, वो हमारे तक ही रहेगी, ठीक है। आप प्राइवेसी को लेकर टेंशन नहीं लेना, आपकी प्रोटेक्शन हमारी प्रोटेक्शन, ठीक है, हमारी जिम्मेवारी है, <laughs> ठीक। तो अगर आप करवाना चाहते हैं ज़रूर करवाइए। बुकिंग स्लॉट नंबर एट की बुकिंग हो रही है। स्लॉट नंबर एट वालों की बुकिंग लगभग लगभग हो चुकी है, थोड़ा सा और है, तो जल्दी से जल्दी बुकिंग करवा लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये स्लॉट कब बंद हो जाएगा कोई ठीक नहीं है, है ना। हम रिज़ल्ट दे रहे हैं इसीलिए हमारे पास लोग आ रहे हैं, अगर हम रिज़ल्ट देते ही नहीं तो लोग हमारे पास आते ही नहीं, है ना। तो हम रिज़ल्ट्स दे रहे हैं लोगों को, ठीक है। तो अगर आप लेना चाहते हैं ये रिज़ल्ट्स, मतलब कि अपने <laughs> सिचुएशन के अनुसार से आपको जो भी चीज़ें आप सर्वाइव कर रहे हो उसका आपको सॉल्यूशन चाहिए, या आप चाहते हो कि वो प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाए हमेशा हमेशा के लिए, है ना, तो उस प्रॉब्लम को आप हमसे डिस्कस कीजिए और कुछ डिटेल्स हम लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है आप बुकिंग करवाइए और उसके बाद आपका काम किया जाएगा, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी बुकिंग कंफर्म करवा लीजिएगा, ठीक।
स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है इसी नंबर पे कांटेक्ट करके, ठीक है। बाकी कोई भी जानकारी चाहिए, जैसे कि रक्षा कवच कुछ लोगों को चाहिए, रक्षा कवच रिंग चाहिए, तो रक्षा कवच रिंग बनवाने के लिए भी हम आपकी कुछ डिटेल्स लेंगे और लगभग दस दिन हमें लगेंगे उस रिंग को बनाने में। ये रिंग ऐसा नहीं है कि रेडीमेड खरीद के आता है, नहीं, वो रिंग जो है हम लोग टेन डेज़ लगता है हम लोग को बनाने में, उसको डिज़ाइन करने में, या उसको थोड़ा सा जो होता है ना कि शुद्धिकरण, एक्टिवेट एक्टिवेट करते हैं हम लोग, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो सबको ही अपने अपने अनुसार करता है, हम अप, हम अपने अनुसार करते हैं, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है, ठीक है। और सबके लिए स्पेशल स्पेशल करना पड़ता है, हम सबका एक साथ नहीं कर सकते हैं ना, तो सबके लिए स्पेशल स्पेशल करना पड़ता है, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा वक्त लगता है, टेन डेज़ लग जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप बुकिंग करवाना चाहते हैं रक्षा कवच रिंग, तो ज़रूर ज़रूर बुकिंग करवा सकते हैं, ठीक है। चलिए करते हैं स्टार्ट। आज सुबह सुबह वो क्या सोच रहे थे, गाइड करें एंजल्स। आज सुबह सुबह वो क्या सोच रहे थे? ओके, टू ऑफ कप्स, क्या बात है। <laughs> Patience and planning, okay, memories of love, fulfilment of wishes, क्या बात है, क्या बात है। कार्ड्स तो बड़े अच्छे अच्छे निकले हैं। लव बिगिंस, वाओ, क्या क्या कहूँ मैं। आपके जो पार्टनर है ना, सिर्फ प्यार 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 भरा हुआ है इनके इनके दिल में आपके लिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ना फोर कार्ड्स आए हैं कप्स के, ठीक है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस। यहाँ पे स्ट्रॉन्ग साइन मुझे दिखाई दे रहा है और bottom of the deck power का कार्ड। वाओ, बेहतरीन कार्ड्स आए हैं आज आप लोगों के लिए। तो क्या दिख रहा है मुझे, देखो क्या है ना कि आपके जो कार्ड्स हैं ना, क्लियर बता रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं आज सुबह सुबह जब से इनकी नींद खुली है ना, तब से इनकी आंखों में सिर्फ आप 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 आप, ठीक है। आपके यादें इस तरीके से हैं, आपका पिक है, आपका मतलब आपके आपसे रिलेटेड जो है ना, इनके दिल में दिमाग में बहुत सारी बातें चलती हुई मुझे नज़र आ रही हैं। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा, अब एक होता ना कि याद करके और तड़प जाना, वो एनर्जी दिखाई दे रही है, लेकिन ये पर्सन कुछ कर नहीं पा रहे हैं। ऐसा भी मजबूरी इनके पास आ गया है कि ये पर्सन कर नहीं पा रहे हैं कुछ। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, देखो रिलेशनशिप है, ठीक है, और इस रिलेशनशिप में आपको कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ देना होता है। हर किसी को आ, हर रिलेशनशिप में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ उसको देना होता है। तो वही दिखाई दे रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में क्या है, यहाँ पे बहुत ही प्यारी एनर्जी है, बहुत ही प्यारा कनेक्शन है, बहुत ट्रू फीलिंग्स हैं। यहाँ ऐसा दिख रहा है कि दोनों के अंदर ही इक्वल है प्यार, है ना। आज सुबह जिस तरीके से आप उनको याद कर रहे थे, ठीक उसी तरीके से आपके पार्टनर भी याद कर रहे थे आज सुबह सुबह। मुझे दोनों की एनर्जी काफ़ी सिमिलर नज़र आ रही है, काफ़ी सिमिलर, ठीक है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि मैनिफेस्टेशन आपकी तरफ से भी हो रहा है, उनके तरफ से भी हो रहा है, और मैनिफेस्टेशन बहुत स्ट्रॉन्ग मैनिफेस्टेशन काम कर रही है। या अगर आपको मैं देखूँ तो आप दोनों एक दूसरे को इतना ज़्यादा पसंद कर रहे हो या एक दूसरे को इतना ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे हो, आपको सेक्सुअल अट्रैक्शन भी हो रहा है, सेक्सुअली भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहे हो दोनों एक दूसरे को, ठीक है, दोनों ही एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हो। इधर आपकी फीलिंग्स, उधर उनकी फीलिंग्स, और दोनों की फीलिंग्स के में, में मुझे यही दिख रहा है कि कॉमन है ये प्यार मोहब्बत जो है ना, कॉमन है। और मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर ना, आपके पार्टनर काफ़ी जैसे कि फ्रेंडली नेचर हो सकता है इनका, काफ़ी फ्रेंडली बिहेवियर हो सकता है, बहुत अच्छे पर्सन मुझे दिखाई दे रहे हैं। हालांकि आपके यहाँ पे आ, आपकी एनर्जी के अनुसार से यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि आ, ऐसा पार्टनर मिलना है ना, ऐसा पार्टनर मिलना थोड़ा सा मुश्किल है, जैसे कि आप हो, ये है, थोड़ा सा मिलना मुश्किल है। आप आपके और आपके पार्टनर का जो भी रहा है पास्ट, है ना, और बहुत ही प्यारा पुरानी पुरानी यादें रही हैं। हो सकता है कुछ लोग दोस्त होंगे पहले शुरुआत में, लेकिन बाद में बाद में यहाँ पे रिलेशनशिप कन्वर्ट होने लगा। यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर जानते हैं कि इस रिलेशनशिप को सक्सेस करने के लिए या इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ने के लिए काफ़ी कुछ जो है ना चीज़ों के साथ डील करना पड़ेगा। जैसे कि जैसे कि आपके और आपके पार्टनर, आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक होता है ना कि रिस्क लेना, है ना, तो आपके पार्टनर को रिस्क लेना पड़ेगा। इनका क्या है ना कि आपके पार्टनर थोड़ा सा ज़्यादा सोचते हैं कि यार सही है कि नहीं है, आ, कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा। थोड़ा सा ये पर्सन अपने प्रॉफिट के बारे में सोचते ज़्यादा हैं, ठीक है। आज भी सुबह जब ये पर्सन सोच रहे थे तो इनको ऐसा फील हो रहा था कि यार मैं उसके साथ ज़िंदगी बिताने की या ज़िंदगी में साथ रहने की जो है तैयारी तो कर रहा हूँ, लेकिन क्या ये हो पाएगा, क्या ये आ, सही है, क्या ये चीज़ें ये चीज़ें मुझे आ, सही आ, करनी होंगी, ठीक है। तो आपके पार्टनर को क्या लग रहा है, आपके पार्टनर को लग रहा है कि यार मैं उसे जो है ना भुला नहीं सकता, मैं उसे कैसे भी करके भुला नहीं सकता, मैं उसे प्यार करता हूँ, मैं उसके साथ इमोशनली अटैच हूँ, मैं उसके साथ कुछ भी गलत नहीं कर सकता, ठीक है। आपके पार्टनर को यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि ये पर्सन को ऐसा लग रहा है ना कि यार लॉन्ग टर्म ये रिलेशनशिप चलेगा कि नहीं चलेगा। लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप अगर मैं उसे शादी भी कर लूँ, मैं उसके साथ आ भी जाऊँ, तो क्या हमारे घर वाले कोई प्रॉब्लम क्रिएट तो नहीं करेंगे ना, ऐसा प्रॉब्लम तो क्रिएट नहीं करेंगे ना जिससे हम दोनों अलग हो जाएं। क्योंकि आपके पार्टनर जो है ना अलग होने से डरते हैं, क्योंकि यहाँ पे ये पर्सन बहुत प्यार करते हैं और यहाँ पे बहुत ही प्यारी प्यारी खूबसूरत खूबसूरत आप दोनों की मेमोरीज़ हैं एक दूसरे के साथ, चाहे जैसी मेमोरीज़ रही हो, जो भी रही हो, लेकिन बहुत प्यारी है आपके पार्टनर के लिए, ठीक है। यहाँ यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे काफ़ी मिन्नतों के बाद, काफ़ी लकी है ना, काफ़ी लकी लोग होते हैं जिनकी विशेष पूरी हो जाती हैं। तो यहाँ पे वही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं अपनी विश को फुलफिल है ना करने के लिए, है ना, ये पर्सन ये पर्सन जो है ना यहाँ पे ट्राई करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन आपके साथ फुल्ली तरीके से आपको चाहते हैं, बस आपको चाहते हैं, आप इनको चाहिए, चाहे जो भी हो, आप इनको चाहिए चाहिए चाहिए। इसीलिए ये पर्सन यहाँ पे एक बहुत ही प्यारी सी एनर्जी के साथ उठते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपके साथ एक दूसरे का साथ आ करके प्यार है ना, दोनों एक दूसरे को अपना अपना प्यार देंगे, दोनों खुश रहेंगे और दोनों ही एक दूसरे के साथ बहुत एनर्जेटिक फील करेंगे, ठीक। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर को लग रहा है कि यार इसके साथ ही तो मेरी खुशियाँ हैं ना, इसके साथ ही तो मेरी खुशियाँ हैं, मैं इसके साथ खुश नहीं रहूँगा तो कौन रहेगा, ठीक है। तो ये पर्सन इमोशनली अब आपको समझने लगे हैं, इमोशनली ये पर्सन अब आपको जानने लगे हैं, इमोशनली ये पर्सन अब आपके साथ इन्वॉल्व होना चाहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे लाइट का कार्ड क्लियर बता रहा है ना, इस इस रिलेशनशिप का फ्यूचर है ना, लाइक बेबी है ना, बेबी चाहिए आपके पार्टनर को आपसे। <laughs> तो बेबी की कुछ एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। चलिए और कार्ड्स निकालते हैं, गाइड करें। ओके, ठीक है।
क्वीन ऑफ सॉर्ड्स। यहाँ पे जाओ, यहाँ पे ना कोई फीमेल पर्सन है क्या आप दोनों के बीच में जो कोई आ, मतलब बहुत स्ट्रिक्ट पर्सन, इनकी मदर हो सकती हैं, या अगर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है तो इनकी वाइफ हो सकता है कि आपके पर्सन के फादर ना हो, कुछ लोगों के पर्सन के, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि इनकी मदर की तरफ से काफ़ी स्ट्रिक्ट डिसीजंस आते हुए दिखाई दे रहे हैं, है ना। आप दोनों के प्यार में ये थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं, अगर इनकी मदर है तो ठीक है, और नहीं तो सिस्टर, भाभी, कोई भी हो सकता है जो कि फीमेल पर्सन ही होगा, ठीक है, मेल पर्सन नहीं होगा। इनकी वजह से थोड़ा सा आप दोनों के बीच में वो प्यार, वो मोहब्बत आगे नहीं बढ़ पा रही है और ये पर्सन को फील हो रहा है कि यार क्या करूँ, उनका भी तो ऑर्डर मानना पड़ेगा ना, वो बड़ी हैं तो उनका ऑर्डर मानना पड़ेगा, या जो भी है इनके ऊपर बहुत ज़्यादा शिकस्त है ना यहाँ पे है। ओके, सेवन ऑफ पेंटिकल्स को क्लियरफाई कर रहा है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स। देखो प्रॉब्लम तो है यहाँ पे, आपके पार्टनर डरते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्लियर दिख रहा है कि ये पर्सन ना डरते हुए दिखाई दे रहे हैं, और इतना ज़्यादा ये पर्सन डर रहे हैं ना कि मतलब उसकी कोई हद नहीं है, बहुत ज़्यादा डरते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक डर तो दिख ही रहा है, लेकिन साथ ही साथ ऐसा भी दिख रहा है कि ये पर्सन स्टैंड लेने के लिए सोच रहे हैं। इनके सामने ना आपके जो पार्टनर हैं, अगर इनकी मदर है या जो भी है फीमेल पर्सन, अगर आपके पर्सन स्टैंड नहीं ले पा रहे थे आपके लिए, तो ये पर्सन स्टैंड लेने के बारे में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनके अंदर जो है ना एक एनर्जी आ रही है, इनको एहसास हो रहा है कि पास्ट में जैसे कि मैं डर के वजह से अपने रिलेशनशिप को छोड़ चुका था या अपने पर्सन को छोड़ चुका था, अब मुझे नहीं छोड़ना है, क्योंकि इनको इन्होंने सीख लिया है ना पास्ट से, बहुत कुछ सीखा है इन्होंने। और अब जो है ना ये पर्सन सीख करके अब ये पर्सन समझ चुके हैं कि अब जो है ना मैं आ, मैं जो है ना अब करूँगा, ठीक है, स्टैंड लूँगा, चाहे जो डर डर के ही सही बट स्टैंड लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है आपके पार्टनर थोड़ा सा आ, इनके अंदर वो करेज आती हुई दिखाई दे रही है कि मैं कर सकता हूँ, ठीक है। चलिए सिक्स ऑफ कप्स का card, sorry six of cups का कार्ड, नाइन ऑफ पेंटिकल्स, एकदम से देखो मैंने कहा ना कि आपके पार्टनर जो है पुरानी यादों को लेकर के, मुझे जहाँ तक लग रहा है ना कि आप अपने पार्टनर को बहुत ज़्यादा खुश रखने वाले हो। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आप अपने पार्टनर के लिए सब कुछ, सब कुछ, अ, यहाँ पे, अ, यहाँ पे सब कुछ जो है ना, एक जिससे होता है ना कि त्याग देना है ना, तो त्यागते हुए दिखाई दे रहे हो, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आपके अंदर वो है प्यार, मोहब्बत, इकरार, है ना, सब कुछ, सब कुछ आपके अंदर है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके अंदर ऐसी चाहत है, या मतलब आपका अच्छा खासा बिजनेस भी हो सकता है। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है ना आपको इसलिए भी नहीं छोड़ना चाहते हैं क्योंकि आप बहुत ज़्यादा मैच्योर हो, ठीक है, बहुत अच्छे सक्सेसफुल पर्सन हो आप, ठीक है। और मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है ना जैसे कि, अम, आपकी एक अलग ही ज़िद रहती है। जैसे क्या होता है ना कि, अम, ज़िद का मतलब मैं यही कहूँगी कि शादी को लेकर के, अ, या, अ, मतलब आप इनके ऊपर हावी नहीं होते हो। आपको देना है कमिटमेंट तो दो, मुझे ज़बरदस्ती नहीं चाहिए, ठीक है, कैसे भी करके तुम मुझसे शादी करो वो वाला नहीं चाहिए, ठीक। आपको है कि, अ, मैं जो है ना, ठीक है, मैं सब कुछ मैनेज कर सकती हूँ, या आपको अपने ऊपर प्राउड फील होता है क्योंकि आपने वो सारी चीज़ें की हैं, आपने मतलब अपने आप को इस तरीके से बनाया है कि आपको, अ, मतलब किसी की ज़रूरत ना पड़े, मतलब एक हेल्प की ज़रूरत होती है ना, तो वो हेल्प की ज़रूरत ना पड़े। आपने अपने आप को इस तरीके से बनाया है, इसलिए ये पर्सन आपको एक बहुत ही, अ, प्योर पर्सन समझते हैं और ये पर्सन सोच रहे हैं कि उसके जैसा पर्सन मिलना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट तो होगा ही, ठीक है, तो, अ, क्यों दूसरी जगह टाइम वेस्ट किया जाए, है ना। तो मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं थोड़ा सा आपके बारे में रिलैक्स होकर के सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। और मुझे ये भी दिख रहा है ना कि आपको थोड़ा सा एक होता है ना जैसे कि हीलिंग प्रॉपर्टीज़ आपके अंदर होती हुई दिखाई दे रही है। ओके, चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं। फुलफिलमेंट ऑफ विशेस का कार्ड क्यों है? Nine of cups, sorry nine of cups को क्लैरिफाई कर रहा है यहाँ पे। पेज ऑफ कप्स का कार्ड। प्यार है ना आप दोनों के बीच में, प्यार है आप दोनों के बीच में। और आपके पार्टनर को एक तरीके से मैं देखूँ तो एक तरीके से आपके पार्टनर जो है ना जो फीलिंग्स अपने अंदर, ये पर्सन मुझे लगता है कि काफ़ी टाइम से ये पर्सन ने अपने अंदर फीलिंग्स आपके लिए जो भी इनके दिल में थी वो दबा के रखी थी और इन्होंने कभी ज़ाहिर नहीं किया, है ना। ये पर्सन बहुत ज़्यादा फैंटेसाइज करते हैं, बहुत ज़्यादा अंदर ही अंदर एक होता है ना कि दिल में हज़ार ख्वाब पाल कर करके बैठे हुए हैं ये पर्सन, तो वो एनर्जी दिखाई दे रही है। आप इनके क्रश भी हो सकते हो। बहुत ज़्यादा ये पर्सन रोमांटिक तरीके से आपको प्रपोज़ल देने के बारे में जो है ये फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपकी ब्यूटी की तरफ अट्रैक्ट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। <laughs> आपकी ब्यूटी इनके, इनको मतलब अट्रैक्ट कर रही है, इनका ध्यान जो है ना आपके तरफ खींच रही है। और मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आ, कहते हैं ना कि आपको इंगेजमेंट के लिए ये पर्सन प्रपोज भी कर सकते हैं, क्योंकि मुझे यहाँ पे जो है ना इंगेजमेंट वाली चीज़ें दिखाई दे रही हैं, प्यार मोहब्बत की सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर आपको इंगेजमेंट के लिए, मैरिज के लिए प्रपोजल दे सकते हैं, आपको मैरिज का कमिटमेंट दे सकते हैं। फ़िलहाल ये पर्सन की नाइन ऑफ कप्स यानी कि विश फुलफिलमेंट, इनकी विश है आपके साथ मैरिज करना, ठीक है, आपके साथ बच्चे, है ना। तो यहाँ पे दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर जो है ना अंदर से काफ़ी पॉजिटिव है और इनको पॉजिटिव ही रिलेशन चाहिए, इनको नेगेटिव रिलेशन नहीं चाहिए, ठीक है। तो वो एनर्जी दिखाई दे रही है मुझे। चलिए कुछ और देख लेते हैं। Ace of cups, ten of pentacles. ये पर्सन न्यू बिगनिंग करेंगे तो फैमिली बनेगी आप दोनों की, ठीक है। प्यार ये पर्सन ऑफर करेंगे तो आपके साथ इनकी फैमिली बनेगी, आपके साथ इनको जो खुशी मिलेगी, जैसे कि अबंडेंस, हैप्पीनेस, है ना, एक तरीके से प्यार, एक तरीके से एक जो कहता है ना कि एक कहूँगी कि जैसे कि हैप्पी फैमिली, है ना, आपके पार्टनर ना हैप्पी फैमिली आपके साथ बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये पर्सन को ऐसा फील होता हुआ दिखाई दे रहा है कि आप इनके लिए बहुत लकी हो और आपसे ये पर्सन बहुत कुछ सीख सकते हैं। और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन अपनी फैमिली को मना करके आपसे शादी करना चाहते हैं, ठीक है। अगर ये बात भी मैं बता दूं कि अगर आप अपने पार्टनर से ज़्यादा अर्न करते हो तो इनकी कुछ इंटेंशंस अलग हो सकती हैं, बट मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन का ज़्यादा आपके साथ फैमिली बनाना और फैमिली की मर्ज़ी से शादी करना यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये पर्सन का ऐसा है कि फैमिली मान जाएगी तो मैं शादी कर लूँगा तुमसे, फैमिली नहीं मानेगी तो शादी नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। यहाँ पे ऐसा मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं लाइट का कार्ड, हर्मिट।
नंबर नाइन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। Bottom of the deck five of wands एकदम। देखिए क्या है ना कि आपके पार्टनर आपके पार्टनर का एक अलग ही अंदाज़ मुझे दिखाई दे रहा है, जो कि है एक हर्मिट की एनर्जी में आपके पार्टनर है ना, आपके पार्टनर जो है ना हर्मिट की एनर्जी में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक तो इनको आपके साथ रिलेशन बहुत ही ब्राइट चाहिए, ठीक है, लेकिन इसके लिए इनको ऐसा फील हो रहा है कि मैं ऐसे नहीं उसके साथ आगे बढ़ सकता, ऐसे मैं उसके साथ रिलेशनशिप नहीं बढ़ा सकता, ठीक है। इनको एनजाइटी होती है, ये पर्सन अपने आप को बहुत सारी चीज़ों से अलग रखने लगे हैं। मुझे ये भी दिखता है कि ये पर्सन को सोच सोच करके टेंशन हो रही है। और खैर यहाँ पे दिख रहा है कि इनको गाइडेंस चाहिए, इनको ऐसा फील हो रहा है कि मुझे गाइडेंस अगर मिल जाती है, सही तरीके से गाइडेंस मिल जाती है तो मैं इस रिलेशनशिप को बहुत अच्छे तरीके से डील कर पाऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये पर्सन जो है ना बहुत ही अच्छे तरीके से डील करने वाली एनर्जी को फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। I hope reading आपके साथ resonate की होगी। resonate की है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। और मेरे रूही के ब्लॉग चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए गाइस। <laughs> मिलते हैं अगली रीडिंग में, bye bye.
Hello everyone, so आज के हमारे वीडियो में हम ये देखने वाले हैं, देखो गाइस आज मैं बात करने वाली हूँ रोज़ क्वार्ट्ज के बारे में। रोज़ क्वार्ट्ज ये है पिरामिड, ये पेंडेंट आप लोग देख रहे हो पेंडेंट, और ये है ब्रेसलेट, ठीक है। ये रोज़ क्वार्ट्ज का ब्रेसलेट है। अगर आपको नहीं दिख रहा है मैं आपको दिखा दे रही हूँ बहुत अच्छे तरीके से। ये देखो, ये ब्रेसलेट है रोज़ क्वार्ट्ज, ये ब्रेसलेट है रोज़ क्वार्ट्ज, ठीक है। आप लोग देख रहे हो ये ब्रेसलेट बहुत ही खूबसूरत सा है। इसके मैं आपको बेनिफिट्स बताऊंगी कि इसके बेनिफिट्स क्या हैं, ठीक है। तो rose quartz pendant, rose quartz pyramid, ठीक है, ब्रेसलेट, ये इसके बेनिफिट मैं आपको बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुनिए। रोज़ क्वार्ट्ज हम कब यूज़ करते हैं? जब हमें ऐसा लगता है कि हमारे जीवन में प्यार की कमी हो गई है, यानी कि हमसे कोई प्यार नहीं करता, हम अपने आप से प्यार नहीं कर पाते हैं, हमें हमेशा जो है अपने अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी नज़र आती है, हमारा हार्ट चक्रा ब्लॉक होता है, जिससे बार-बार हमारे रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आती रहती हैं, बार-बार हम अपने रिलेशनशिप में सही तरीके से फोकस नहीं कर पाते हैं या हमारा रिलेशनशिप सही तरीके से हमें मिल ही नहीं पाता है, ठीक। यानी कि हमारा पार्टनर हमें बार-बार धोखा दे देता है या हमारा पार्टनर से हमारा ब्रेकअप हो जाता है, तो उसके लिए है ये bracelet, rose quartz bracelet pyramid.
पिरामिड हम कब यूज़ करते हैं? जब हमें अपने घर में, पूरे घर में हम चाहते हैं कि सुख शांति और सबके अंदर प्यार रहे। आप चाहते हो कि आपकी मम्मी आपसे प्यार करे, आपके पप्पा प्यार करें, या आपकी बातें सब कोई माने, आपके अंदर एक अट्रैक्शन पावर आए, है ना, उसके लिए है ये पिरामिड। या आपके लव लाइफ में अगर आपकी जो है शादी में प्रॉब्लम आ रही है, शादी नहीं हो रही है, या कहें तो शादी से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि फैमिली मेंबर्स नहीं मानते हैं, ठीक है, तो उनके लिए भी जो है ये पिरामिड मैं देती हूँ। इसको कैसे यूज़ करना है मैं ये बताऊँगी। एक्टिवेटेड मिलेगा, जो भी पिरामिड मिलेगा आपको, पेंडेंट मिलेगा आपको, ठीक है, या फिर ये ब्रेसलेट मिलेगा, सब के सब एक्टिवेटेड होंगे, जिससे जो है आपको जो है लाभ हंड्रेड परसेंट मिलेगा ही मिलेगा। किसी को जल्दी मिलता है, किसी को थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है। तो रोज़ क्वार्ट्ज जो है आपके जीवन में प्यार लेके आता है, भरोसा लेके आता है। ये आपके हार्ट चक्रा को हील करता है, जिससे आपकी लाइफ में आपका जो लव है आपके तरफ अट्रैक्ट होने लगता है। यानी कि आप अपने पार्टनर से परेशान हो, अपनी लव लाइफ में परेशान हो, है ना, उसके लिए बेस्ट है ये। मैंने जितने लोगों को अभी तक दिया है, लगभग लगभग सबको रिज़ल्ट मिला है और बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला है। ये जो है ब्रेसलेट, ये देखो कितना खूबसूरत लग रहा है ब्रेसलेट, देख रहे हो ये ब्रेसलेट कितना खूबसूरत लग रहा है हैंड पे। तो ये ब्रेसलेट जो है आप लोग ऐसे वियर करोगे, यहाँ पे जो है चेन दी गई है, यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो साइज, ठीक है, आप अपने अकॉर्डिंग इस इसको एडजस्ट कर सकते हो, ठीक। मैं बांध नहीं पा रही हूँ, थोड़ा सा ये दो लोगों की हेल्प लगेगी, ऐसे हम ब्रेसलेट को बांधेंगे, ठीक है। यानी कि ये ऐसे दिखेगा ब्रेसलेट आपके हाथों पे। और ये है पेंडेंट, आप गले में धारण कर सकते हैं, ये गले में धारण, और ये जो है आपको मैं जहाँ बताऊंगी वहाँ पे इसको रखना है, ताकि आपके आपकी लाइफ में शादी से रिलेटेड प्रॉब्लम चल रही है तो उसके लिए कहाँ रखना है, मैरिज से रिलेटेड प्रॉब्लम, मैरिज यानी कि हस्बैंड वाइफ में नहीं बन रही है उसके लिए कहाँ रखना है, ठीक है। तो आपको सारी चीज़ें जो है मैं गाइड करूँगी। तो इसको ऑर्डर करने के लिए आप दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे, स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा होगा, स्क्रीन पे जो दिया गया नंबर है इस पे कांटेक्ट कीजिए और वहाँ से बुकिंग करवाइए, ठीक है। तो इसका प्राइस वगैरह सब कुछ वहीं पे आपको बताया जाएगा। तो ये है पिरामिड के बारे में, क्रिस्टल के बारे में, रोज़ क्वार्ट्ज के बारे में कुछ जानकारी। चलिए रीडिंग में बात करते हैं।